इस वक्त की बड़ी खबर आपको भोपाल से बता दें, जहां आज से विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू हो रहा है। 25 दिसंबर तक ये सत्र चलेगा। तो वहीं सदन में हंगामेदार होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। कृषि, पंचायत चुनाव, शिक्षा समेत कई मुद्दे उठाएगा विपक्ष। तो वहीं विपक्ष के सवालों का सरकार जवाब भी देगी। इस वक्त की अहम जानकारी भोपाल से है, जहां आज से विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू हो रहा है। 25 दिसंबर तक ये सत्र चलेगा। बता दें, सदन के हंगामेदार होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। कृषि, पंचायत चुनाव, शिक्षा समेत कई मुद्दे विपक्ष उठाने वाला है, जिसका जवाब सरकार देगी। ज्यादा जानकारी के साथ मेरी सहयोगी भोपाल से सदफ हामिद हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। सदफ, विधानसभा का शीतकालीन सत्र आज से शुरू हो रहा है, इसको लेकर क्या ज्यादा जानकारी मिल पा रही है?
बिल्कुल, देखिए आज से मध्य प्रदेश विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आगाज होने जा रहा है और 5 दिवसीय ये सत्र होने वाला है, जिसमें विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश करेगा तो वहीं सरकार विपक्ष के सवालों का जवाब देगी। अगर हम आज पहले दिन की बात करें तो देखिए सबसे पहले दिन किसानों की यहां पर बात की जाएगी। विपक्ष किसानों को लेकर, कृषि को लेकर, खाद्य की किल्लत को लेकर ये तमाम सवाल आज सरकार से करता हुआ नजर आएगा, जिस पर सरकार विपक्ष के सवालों का जवाब देगी। हालांकि सदन में पूरे हंगामा होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। लेकिन अगर हम देखिए क्रम से बात करें कि आज विधानसभा का सत्र किस तरह से चलने वाला है, तो आज विधानसभा का सत्र पहला दिन है और सबसे पहले कोविड प्रोटोकॉल के नियमों के साथ ही जो विधायक रहेंगे उन्हें सदन में एंट्री दी जाएगी। जिनको दोनों डोज लगे हैं उनको ही यहाँ पर एंट्री दी जाएगी। इसके अलावा अगर किसी ने वैक्सीन नहीं लगवाई है तो उनके लिए अलग से खास इंतजाम भी किए जाएंगे।
जी
विधानसभा के बाहर वैक्सीनेशन की टीम मौजूद रहेगी, जो कि विधायकों को वैक्सीनेट करने के बाद सदन में जाने की अनुमति देगी। सबसे पहले अगर बात की जाए तो देखिए विधानसभा की परंपरा रही है, जब सदन की शुरुआत होती है तो पहले दिवंगतों को श्रद्धांजलि दी जाती है। इसी क्रम में आज देखिए जो दिवंगत नेता हैं, विधानसभा के विधायक रह चुके हैं, सांसद रह चुके हैं, उनको यहाँ पर श्रद्धांजलि दी जाएगी। और पहली बार देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि CDS Bipin Rawat को भी यहाँ पर श्रद्धांजलि दी जाएगी। इसके अलावा उनके साथ इस हादसे में जो जवान शहीद हुए थे, उनका निधन हुआ था, उनको भी यहाँ पर आज सरकार और विपक्ष के नेता श्रद्धांजलि देते हुए यहाँ पर नजर आएंगे।
जी
इसके अलावा अगर हम बात की जाए कि किस तरह से और आगे की जो रणनीति है वो विपक्ष ने बनाई है, तो आपको बताएं,
जी जी सदफ, जो पंचायत चुनाव में OBC आरक्षित सीटों पर जो रोक लगा दी अभी, क्या वो मुद्दा उठ सकता है विधानसभा के शीतकालीन सत्र में?
बिल्कुल देखिए सदन में पंचायत चुनाव का मुद्दा जो है जोर शोर से उठाया जाएगा। विपक्ष ने इसको लेकर एक रणनीति बनाई है। कल कांग्रेस विधायक दल की बैठक बुलाई गई थी, जिसमें यह तय किया गया है कि पंचायत चुनाव में जिस तरह से OBC आरक्षण पर रोक लगाई गई है उस पर चर्चा करने के लिए जो विपक्ष रहेगा स्थगन प्रस्ताव लाएगा, यानी कि अलग से चर्चा करने के लिए, सिर्फ एक मुद्दे पर अलग से चर्चा करने के लिए स्थगन प्रस्ताव लाया जाएगा और अगर विधानसभा के अध्यक्ष इसकी अनुमति देते हैं तो इस पर चर्चा की जाएगी, जिसको लेकर हंगामे के आसार बने हुए हैं।
जी जी, मध्य प्रदेश के विधानसभा के शीतकालीन सत्र आज से शुरू होने वाला है।
पंचायत चुनाव की जिस तरह से आप बात कर रही है। अगर
तो आशंका ये जताई जा रही है कि ये सत्र जो है हंगामेदार रहने वाला है, क्योंकि विपक्ष ऐसे कई मुद्दे उठाएगा जिसको लेकर सदन में हंगामा हो सकता है। सदफ हमारे साथ बने रहिए, आगे भी आपसे खबरों में अपडेट लेते रहेंगे।